दोस्तों अभी कुछ तिन पहले ही हमारे भूत पूर्व फाइनांस मिनिस्टर अरुम जेतली जी का निधन हुआ और उसका कारण बताया गया है ब्रीधिंग डिफिकल्टी ब्रीधिंग डिफिकल्टी और उनको और भी कई बिमारियां थी पहले उनका किड्नी ट्रांस्प्लांट भी हो चुका था लॉंग स्टेंडिंग डिफिकल्टी था और ऐसी कई सारी बिमारिया उनको थी लेकिन अभी जो अकस्मात उनकी मृत्य हुई है ब्रीधिंग डिफिकल्टी तो उस चीज़ के बारे में आज हम आपको बताएंगे कि क्यो ब्रीधिंग डिफिकल्टी होती है कैसे होती है क्या क्या कारण हो सकते है और ये इतना कॉमन है कि आपके जानने वालों में से किसी को भी हो सकता है और आपको क्या नॉलेज बेसिक होना चाहिए ताकि आपकी जान बच सके आप किसी की जान बचा सके सो वीडियो पूरा देखना है जरूर शेर करना है लाइक करना है ताकि यूट्यूब दूसरों को ये रेकमेंड करे important points so breathing difficulty में आपको हो सकता है सांस लेने में दिक्कत हो difficulty breathing या फिर सांस लेते समय uncomfortable feel हो या फिर आपको ऐसा लगे कि पूरी तरह से हवा ही नहीं भर रही है आपके lungs में ऐसी चीज़े हो सकती है आपको ये चीज़े समझ नहीं है कि कोई standard definition नहीं है कि यही चीज होगा वही चीज होगा कई बार breathing difficulty difficulty बैठे बैठे होती है कई बार लेटे लेटी होती है कई बार चलने फिरने पर होती है कई बार exercise करने पर होती है हर एक चीज में अलग-अलग conditions हो सकती है लेकिन breathing difficulty में जादा तर आपके फेफडे आपके lungs problem होता है lungs क्यों problem करेंगे heart के वज़े से भी कर सकते है infection के वज़े से भी कर सकते है अस्तमा के वज़े से बहुत सारी बिमारिया है लेकिन जब भी lungs में issue होगा तो उसमें से आवाज आ सकती है लंग्स के अंदर जो सांस की नलियां होती है अगर नलियां सुकुड जाती है तो वीजिंग की आवाज CT जैसी आवाज आती है जो हम इस स्टेटोस्कोप से सुन सकते हैं चाती में और कई बार इतनी ज़्यादा होती है कि बाहर तक लोगों को इसी आवाज आती है तो वह ब्रीधिंग इशूस होते है राइट अगर ऐसा हो रहा है तुरंथ हॉस्पिटल जाएए पेशेंट को मेडिकल ट्रीटमेंट की आवश्यक्ता है नेबुलाइजेशन इंजेक्शन इन सब चीजों की यह इंपोर्टन पॉइंट है फिर कारण क पर जमरेट जनरेट हो जाता है और लंग्स के अंदर इतना प्रेशर हो जाता है लंग्स में पानी भरने लगता है पल्मनरी एडीमा होने लगता है तो वह ब्रीधिंग डिफिकल्टी करता है तो हाट फेलियर से भी लंग्स में प्रॉब्लम होती है जो एक अपने आप में important चीज है और कई बार सिर्फ हार्ट आगे कम पंप करें तो muscles और body इतनी weak हो जाती है क्योंकि आगे खून उतना oxygen उतना नहीं पहुश रहा कि आपको चलने फिरने पे breathing difficulty होती है और बैठने पे relax करने पे ठीक हो जाती है ऐसा कुछ है तो हार्ट के तरफ जादा इशारा कर रहा है और साथ में dangerous जानलेवा चीजे भी हो सकती है जो के उन केस में हो सकता है कि वहां हुई हो जैसे के pulmonary edema pulmonary edema क्या है pulmonary embolism pulmonary embolism मतलब एक खून का clot आपके फेफ़णों की lungs की आर्टरी में यानि खून ले जाने वाली नस में जाके फस गया बहुत सारे clot फस गया एक साइड या दोनों साइड सो वहाँ पर हवा तो जारी है लेकिन खून आहीं दिन जा रहा ओकसीजन ही नहीं जारा खून आहीं नहीं जारा ओकसीजन लेने को कार्बन डॉकसाइड देने को सो एकदम बॉडी के अंदर हार्ट अटेक से भी डेंजरस सिचुएशन पैदा हो जाती है जानलेवा सिचुएशन पेशन को खून पतला करने के इंजेक्शन, वेंटिलेटर कई सारी चीजों की ज़रूत पड़ सकती है यह अपने आप में डेंजरस सिचुएशन है जिसे पल्मनरी मतलब लंग्स और एंबोलिजम मतलब क्लॉट आ जाना क्लॉट आ जाना कहते हैं इसी के अलावा क्रोनिक बिमारियां होती है अस्तमा की या सी ओ पीडी जो लोग क्रोनिक ब्रॉंकाइटेस एंफाइसीमा जिनकी टीबी हो चुका है जिनका कोई बहुत ज़ादा लंबे समय से सिग्रेट बीडी तंबाकू लेते हैं उनके लंग्स खराब हो जाते हैं या किसी लंबे निमोनिया के बाद भी ऐसा होता है इबन निमोनिया में, acute निमोनिया में आपको सांस पूलेगा और ब्रॉंकाइटिस, allergic ब्रॉंकाइटिस में भी सांस पूलेगा pulmonary hypertension جो हमने आपको बताजा है back pressure से आपके lungs में pressure हो जाता है उसमें भी और lung की दूसरी बिमारी में भी यहां तक के यह सब तो serious बिमारियां हुई lungs और फेफडो की और heart की छोटी बिमारियां जो कि जान लेवा नहीं है उससे भी सास पूल सकती है और इससे भी खतरनाक बिमारियां जैसे पहले खतरनाक की बात कर लेते हैं heart की, जो heart attack हो गया heart failure हो गया, heart के अंदर rhythm problem हो गया angina हो गया, congenital बच्पन से heart में कुछ छेद है ऐसी चीजों में भी heart सास पूल सकता है allergic reactions बाकी जीजे और panic attacks में भी सास पूल सकता है high altitude पे जाके सास पूल सकता है dust allergy से सास पूल सकता है emotional distress, anxiety से सास पूल सकता है मोटापे से मोटे लोग चलते हैं सास पूलता है obesity और hiatus hernia hiatus hernia के बारे में अलग से वीडियो आप जाके देख सकते है और छोटी छोटी problem जैसे के neck में कहीं vocal cord में swelling आगी group जो बच्चों में होता है naak के नस में naak block हो गया naak में block, गले में block उसके वज़े सास पूल सकता है airway block हो गया epiglottis में inflammation, epiglottitis कहीं भी तो इससे सास पूल सकता है आप क्या कर सकते हो अपने घर में पहला काम तो dangerous लग रहा है hospital जाओ तुरंट check up कराओ या तो OPD जाओ डॉक्टर के पास है या फिर उनके हिसाब से आपके जो heart की problem है कि यह है उसको diagnose करने के लिए डॉक्टर के पास तुरंट जाना चाहिए घर में manage करना बहुत difficult चीज़ है अगर घर में आपके पास nebulizer पड़ा है steam inhalation है तो यह try करके देख सकते है steam inhalation या nebulizer nebulization में medicine डालना है वो आपके डॉक्टर आपको बताएंगे हर पार medicine काम नहीं करती weeks डाल के काम नहीं होता steam अपने आप में काम ज़रूर कर सकती है आप उसको try करे emergency लगती है सीधा hospital जाए कब अगर breathing difficulty sudden है या उससे आपको patient बेहोश होने लग रहा है या breathing बंद हो गई है चाती में दर्द हो रहा है बुखार साथ में है या फिर आपको rest में भी बैठे बैठे भी सास पूल रहा है तो भी आपको hospital जाना चाहिए और अगर आपको खून आ रहा है खासी में बलगम में चाती में बहुत ताइट पना है और diagnose किया जाएगा कहां problem हो उसको ठीक करने के लिए फिर according to that medicine दी जाएगी लेकिन समय बहुत important है अगर आप समय बरबाद करेंगे तो अपनी जान से खेलेंगे तो सांस लेना, सांस में दिक्कत होना एक serious problem है तुरंथ hospital जाएए इसी को हम shortness of breath, breathlessness, breathing difficulty या medical language में कहते हैं dyspnea याद रखिये ये जाके test करवाना चाहिए डॉक्टर के पास best doctor सांस पूलने के लिए है cardiologist और physician और chest physician तैंक यू सो मच पर वाचिंग, stay connected, stay healthy